नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel remake edupath में। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से विशिष्ट शिक्षक जो सक्षमता परीक्षा के बाद हमारे सभी नियोजित भाई बंधु कहलाएंगे, आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि हमारा संभावित वेतन हमें कितना मिलेगा, कितना वेतन हमें विशिष्ट शिक्षक होने के बाद मिलेगा, इन हैंड कितना होगा। बाद में नफ़ा और नुकसान की बात है तो विशिष्ट शिक्षक से किसी शिक्षक को नुकसान आर्थिक रूप से नहीं होने जा रहा है। भले अकाउंट में पैसे कम दिखेंगे, आएंगे कम, लेकिन कहीं ना कहीं बचत ज़्यादा हो रहा है। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ और आज भी आपसे शेयर कर रहा हूँ कि आज की बचत कल की मुस्कान है। क्योंकि एनपीएस के माध्यम से बचत ज़्यादा होगा जो पेंशन के रूप में आपको आगे जाके मिलेगा वो, तो बचाना बड़ा ज़रूरी है। तो कैश तो कुछ हो सकता है कम दिख जाए, लेकिन आपको कैश दिखने का क्या मतलब है कि चूंकि आप जो भी वेतन आज पा रहा है उस सबको वेतन, मूल वेतन जो है वो ज़्यादा मिलेगा, किसी का कम नहीं होने जा रहा है। क्यों? क्योंकि सरकार ने जो हमारे सामने बिहार गजट जो दिख रहा है साधारण अंक छब्बीस दिसंबर 2023 को जो आदेश निकला है, इसके माध्यम से पे प्रोटेक्शन मिल रहा है। पे प्रोटेक्शन का मतलब होता है जो आपको भुगतान किया जा रहा है, यानी जो आपकी बेसिक मूल सैलरी है उससे कम आपको नहीं मिलेगा। ध्यान देने की बात है हमेशा से कि अलाउंसेज जितने भी होते हैं वो आपके वेतन के पार्ट नहीं होते हैं, वो वेरिएबल होते हैं। तो मूल वेतन का जो पे मैट्रिक्स है, यानी मूल वेतन पर आपको और सभी को नियोजित शिक्षकों को जो है वो आपको पे प्रोटेक्शन के, यानी जितना पे हो रहा है उसको सुरक्षित, पे प्रोटेक्शन का मतलब यही होता है कि उसकी रक्षा की जाएगी, उसकी रक्षा की जाएगी, यानी उसमें नुकसान नहीं होगा। पे प्रोटेक्शन यही कहलाता है। पे और उसको प्रोटेक्ट करना, प्रोटेक्ट ही बना है आपको, प्रोटेक्ट सबसे बना है प्रोटेक्शन, यही है पे प्रोटेक्शन। और जो हमारे सामने स्क्रीन पे दिख रहा है बिहार गजट जो ये है, पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि वेतन का क्या मामला है, उसके बाद इस वीडियो में हम जानेंगे कि नियोजित शिक्षकों को क्या वेतन आपको अगर विशिष्ट शिक्षक हो जाते हैं सक्षमता परीक्षा के बाद उनको वेतन मिलेगा कितना, इन हैंड यानी कैश इन हैंड यानी बैंक में कितना उनको आएगा, डिडक्शन कितना होगा, किस चीज़ में उनका ज़्यादा आपको जमा होगा, हम उस सब चीज़ों की गणना करेंगे। पहले मैं गणना इसको कर रहा हूँ, गणना का जो मंथ मैंने रखा है जनवरी ही, और ध्यान हम सबको रखना है कि जनवरी में हम सबकी वेतन वृद्धि हुई है, वार्षिक वेतन वृद्धि तीन प्रतिशत से, और कितना हमें वेतन वृद्धि हुआ है, और जनवरी में हमको एज ए नियोजित शिक्षक हमको कितना जनवरी 2014 में, जनवरी दो हज़ार चौबीस में हमें कितना वेतन मिल रहा है, इसका वीडियो हमने बना रखा है और आप उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा कितना वेतन आपको एज ए नियोजित शिक्षक मिलेगा 2024 में। अब मैंने इस वीडियो को हम 2024 के वेतन को आधार मानकर, नियोजित शिक्षकों के वेतन को आधार मानकर, जो नियोजित शिक्षक को वेतन मिल रहा है जनवरी को, इसी को मैंने बेस माना है। और विशिष्ट शिक्षक होने के बाद कितना वेतन मिलेगा इस चीज़ को हमने मैंने इसको गणना है, ये संभावित है। एक चीज़ ध्यान रखने की आवश्यकता यह है कि सरकार ने फिटमेंट मैट्रिक्स की बात की है, फिटमेंट मैट्रिक्स की, फिटमेंट मैट्रिक्स की, फिटमेंट मैट्रिक्स की बात की है।
अब फिटमेंट मैट्रिक्स बहुत सारे जगह पे कुछ चीज़ें निकल के आ रही हैं कि आपको बताया जा रहा है कि इतनी वेतन मिलेगी, ज़्यादा वेतन मिलेगा। ध्यान देने की बात है, कुछ पेपर की कटिंग भी निकली हुई है, मैं इस आगे उस पर चर्चा करूंगा, दिखाऊंगा, लेकिन उसकी सच्चाई क्या है। इसकी टाइम्स ऑफ इंडिया यानी नवभारत टाइम्स ने भी इस चीज़ को छापा है, मैं भी आपको उसको चीज़ को दिखाऊंगा कि कैसे वहाँ दिक्कत क्या हो रही है। लेकिन चूंकि तथाकथित नहीं जाएंगे, हम अपने डॉक्यूमेंट के अनुसार चलेंगे और संभावित यही है, ये संभावना है कि इस अनुसार होगी, चूंकि समस्थानिक की बात नहीं की गई है, इस फिटमेंट मैट्रिक्स के अनुसार हमें वेतन मिलने की बात हो रही है। तो आइए देखते हैं और किस तरह से वेतन निर्धारित किया जाएगा। तो हम चूंकि इस पूरे नियमावली का अलग अलग विश्लेषण अलग अलग रूप में किया गया, अलग अलग समय पे किया गया है, सबको अलग अलग, हम हमें केवल इसमें हम वेतन के बारे में हम जानेंगे और वेतन के बारे में ही जानेंगे और उसी से संबंधित हम है तो सारा डिटेल नहीं जानेंगे। आइए देखते हैं कि क्या है। अब देखिए वेतन के बारे में ये आठवां कंडिका कह क्या रहा है। आपका आठवां कंडिका कह रहा है कि विशिष्ट शिक्षक स्थानीय निकाय नियमावली 2020, चूंकि हमारी जो नियमावली है वो क्रमशः आपको अमेंडेड होते चली है, संशोधित होते चली है, 2003, 5, 6, 12, 16, 19, 20 ऐसे करके वो संशोधित होती आई है और लास्ट का संशोधन आपकी नियमावली बनी है वो 2020 के तहत उन्हें प्रदान किए गए पूर्ण वेतन संरक्षण यानी पे प्रोटेक्शन प्राप्त होगा। क्या विशिष्ट शिक्षक स्थानीय निकाय 2020 के तहत उन्हें प्रदान किए गए पूर्ण वेतन संरक्षण यानी पे प्रोटेक्शन होगा। पूर्ण वेतन संरक्षण, एकदम कंप्लीट उनको वेतन संरक्षण मिलना ही मिलना है, कहीं नुकसान नहीं होगा, जितना आपका बेसिक है उससे नीचे नहीं मिलेगा। इस शब्द का बहुत मतलब है। आइए आगे देखते हैं अगला क्या कह रहा है। इसके अलावा इस नियमावली के प्रभावी होने पर उनका वेतन फिटमेंट मैट्रिक्स के अनुसार देय होगा। फिटमेंट मैट्रिक्स नीचे है, फिटमेंट मैट्रिक्स हम उसको बात करेंगे। अन्य भत्ते राज्य सरकार के प्रचलित दरों के अनुसार, ये जो महंगाई भत्ता होता है, मकान भत्ता होता है, चिकित्सा भत्ता होता है और शहरी परिवहन भत्ता होता है। ये शहरी परिवहन भत्ता होता है, सीटीए जो होता है, ये सबको नहीं मिलता है। इस पर हम बाद में डिटेल बात करेंगे, हम लेके चलेंगे। चूँकि जो नियोजित शिक्षक हैं वो जो ज़्यादातर वो गांव में बसते हैं, तो हमने केवल अभी गांव के व्यवस्था को लेके चला है और सीटीए पे हमने वहाँ अभी चर्चा नहीं की है, चूँकि मेट्रो की बात होती है यहाँ, तो उस पर हम नहीं चलेंगे। आइए देखते हैं कि फिटमेंट मैट्रिक्स है क्या। ये है फिटमेंट मैट्रिक्स हमारे सामने। ये अब देखिए इस फिटमेंट मैट्रिक्स को जरा अगर समझा जाए तो एक से पाँच को यह है, छः से आठ का यह है, और छः से आठ के अगर कोई बड़ी आपको जब प्रमोट होता है तो वो इसमें जाएगा। एक से पाँच में प्रमोट हो जाएगा तो सिक्स टू एट में जाएगा, और सिक्स टू एट से प्रमोट हो जाएगा तो इस सेक्शन में जाएगा। उसके बाद आप nine tenth nine tenth promote होकर एलेवन ट्वेल्थ वाले सेक्शन में जाएगा, और इलेवन ट्वेल्थ वाले आप कहाँ जाएंगे, आपको उस वरीय सेक्शन में जाएंगे। चूंकि हम वेतन मान की यहाँ बात कर रहे हैं, वेतन मिलने की, इसमें हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे चूंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो आइए हम देखते हैं वेतन के कैलकुलेशन को। अब पहले ये भी देख लेते हैं कि कुछ समाचार पत्रों में और कुछ चीज़ें निकली हैं, वो क्या है, कुछ कहीं कहीं छपा भी है कि बहुत ज़्यादा मिलना है। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होने वाला है। फिटमेंट मैट्रिक्स होगा उसी के अनुसार वो चलेगा। तो आइए देखते हैं पहले वेतन स्ट्रक्चर कहता क्या है और वेतन हमें मिलेगा क्या, हमें नियोजित शिक्षकों को विशेष शिक्षक हो जाने पर हमें वेतन मिलेगा क्या। एक संभावित सूची और एक टेबल मैंने बनाया है, आपको उससे लाभ होगा। आइए उसको हम देखते हैं कि क्या हमें मिलने वाला है।
आपके स्क्रीन पर एक टेबल दिख रहा है और ये टेबल का शीर्षक हमने दिया है कि विशिष्ट का वेतन यानी विशिष्ट शिक्षक का वेतन संभावित क्या है। आइए देखते हैं इसको। ये जो जो टेबल बनाया है ये एज ऑन डेट है, ठीक है। मैंने सारे शिक्षकों को नियुक्ति वर्ष के अनुसार मैंने बांटा है कि किसको कितना, अगर विशिष्ट शिक्षक हो जाते हैं आज के डेट में हो जाते हैं तो क्या होगा, क्योंकि ये संभावित है और यही होना है। चूँकि मैंने पहले ही कहा है कि समस्थानिक की बात अभी नहीं हो रही है, ऐसी बातें कहीं कहीं से निकल आ रही है कि जो जिस जिस पहले पे मैट्रिक्स के जिस इंडेक्स नंबर पे होगा उसी इंडेक्स नंबर में यहाँ हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि इस इस तरह के होनी है। ईमानदारी से बात करूँ तो संभावना ऐसी कम दिख रही है, भले अलग अलग समाचार पत्रों में अलग अलग चीज़ें, सबकी बातें, सब अलग अलग मुँह अलग अलग बातें, लेकिन अगर ईमानदार विश्लेषण किया जाए तो अभी तक यही बातें निकल कर आ रही हैं कि आपको उस फिटमेंट मैट्रिक्स में जितना है उसके उसी के अनुसार वो आपको मिलेगा, न कि उस इंडेक्स के नंबर के अनुसार। अगर मान लीजिए आठवें में है तो आप आठवें में ही जाएंगे, तो इस तरह से चीज़ें थोड़ी सी अलग हो जाएंगी। लेकिन फिटमेंट मैट्रिक्स में जो बात की गई है उसके अनुसार ये जो बनाया गया है स्ट्रक्चर आपके सामने दिख रहा है। देखिए, अगर 2003 और 2005 के शिक्षक हैं तो नियोजित शिक्षक जो है उनका मूल वेतन जो है जनवरी में, अभी जनवरी की बात कर रहा हूँ, ये तीस हज़ार चार सौ बीस होगा। तीस हज़ार चार सौ बीस, ये तीस हज़ार चार सौ बीस, ये सब चीज़ का कैलकुलेशन कैसे हुआ, पीछे दो तीन वीडियो मैंने इस पर बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, वो उससे इंटरलिंक्ड है। ये तीस हज़ार चार सौ बीस कैसे उनको हुआ, जनवरी में कैसे हुआ, कितना वेतन नियोजित शिक्षकों को मिलेगा जनवरी में, और विशेष शिक्षक अगर वो हो जाते हैं आज के डेट में तो कितना मिलेगा। चलिए देखते हैं, जनवरी में एक नियोजित शिक्षक का वेतन हो रहा है तीस हज़ार चार सौ बीस। अगर वो मूल वेतन जो होता है अगर विशेष शिक्षक जाता है तो उसको हो जाता तीस हज़ार सात सौ पचास जाएगा। इसके इर्द गिर्द में फिटमेंट मैट्रिक्स में वो वहीं बैठ रहा है। यहाँ देखिएगा आपको वृद्धि हो रही है, मूल वेतन ही सबसे बड़ी बात है, और सारा चीज़ डिफाइन आपको कहाँ से होता है, मूल वेतन से। आप यहाँ देखिए कि आपको यहाँ वृद्धि मिल रही है कि नहीं मिल रही। यहाँ अगर देखेंगे तो यहाँ वेतन आपको तीन सौ तीस रुपये वृद्धि हो रहा है, तो यहाँ तीन सौ तीस हो रहा है, या वो वृद्धि यहाँ भी तो दिखेगा, यहाँ भी तो दिखेगा, वो वृद्धि दिखता है। चलिए आइए देखते हैं आगे। आपको यहाँ मिलता है तीस हज़ार सात सौ पचास रुपये, डी ए होगा चौदह हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपया, एच आर ए चार परसेंट से, हम चार परसेंट को कैलकुलेट किए हैं। मेडिकल, मेडिकल आपका एक हज़ार, सी टी ए को मैंने यहाँ नहीं रखा है क्योंकि सी टी ए की कैलकुलेशन हो नहीं रही है, यहाँ कंडीशन अभी लागू नहीं है। अधिकांश शिक्षक अधिकांश शिक्षकों को सी टी ए उनको अलाउंस से जो उनके लिए फिट नहीं बैठता है, मैंने उसको नहीं रखा है क्योंकि टेबल लंबा हो जाएगा तो स्क्रीन पे विजिबल होगा नहीं। अब देखिए यहाँ ये तो हमने बनाया, ये कितना हमें कैलकुलेट होगा। अब ये दो जो सेक्शन है, ये दो सेक्शन जो आपको दिख रहे हैं, ये दो सेक्शन है आपका डिडक्शन का। अब डिडक्शन देखिए, पहले डिडक्शन होता था पीएफ के मामले में डिडक्शन कितना होता था, पीएफ के मामले में डिडक्शन हमारा अठारह सौ रुपया होता था, अठारह सौ रुपये। अब यहाँ डिडक्शन कितना हो रहा है, घट कितना कितना कट रहा है हमारे वेतन से, चौवालीस सौ नब्बे रुपया। अगर यहाँ उठा के देखा जाए तो देखिए कितना, और ये जा कहाँ रहा है, ये आपकी बचत है, ऐसा नहीं है काट के किसी को दिया जा रहा है, ये आपकी बचत है। उसके बाद एक और है तीस रुपये, ये ग्रुप इंश्योरेंस है, आपका इंश्योरेंस हो रहा है, ये ग्रुप इंश्योरेंस है, उसके लिए पैसा, यानी आपके लाइफ को सिक्योर करने के लिए तीस रुपये सरकार लेती है। तो ये कहीं से आपको नुकसानदेह आपको नहीं है, ये छब्बीस सौ नब्बे रुपये आपका एक्स्ट्रा जो जा रहा है वेतन से वो बच रहा है। और ध्यान रखिएगा ये छब्बीस सौ रुपये आप अपनी तरफ से एक्स्ट्रा और ज़्यादा बचा रहे हैं, उसके अलावा सरकार भी दे रही है, जो पूरा का पूरा जो पर्दे के पीछे है वो जो चौदह परसेंट होता है। अब देखिए पहले इसको कैलकुलेशन देखते हैं, आइए देखते हैं हम इसको, इस सारी चीज़ों को। जो बात अगर मैंने की यहाँ चौवालीस नब्बे पर, चूंकि इसी पर बात करके तो सारी चीज़ें उसी अनुसार हो जाएंगी। अब देखिए चवालीस नंबर ये डिडक्शन अगर इस पर बात करें चवालीस सौ नब्बे की, ये जो डिडक्शन होता है ये दस परसेंट की डिडक्शन होती है। ये दस परसेंट का डिडक्शन होता किस पे है साहब? ये डिडक्शन होता है आपको मूल वेतन और डीए को जोड़कर। इन दोनों का जब कैलकुलेशन कीजिएगा तो वो बनेगा आपको चवालीस सौ नब्बे। दोनों को जोड़ के दस परसेंट आप निकालेंगे तो ये आपका एनपीएस को न्यू पेंशन स्कीम, आपके पेंशन की योजना में ये जाके जमा हो जाएगा। उसके अलावा तीस रुपये आपका कटेगा जीआई यानी ग्रुप इंश्योरेंस के डिडक्शन में। क्लियर है? यानी अब इन इस डिडक्शन को इस आपके वेतन से घटा दिया जाए तो वेतन आपके खाते में जो जमा होगा वो इतना होगा, बयालीस हज़ार छः सौ पचास। उसी तरह दो हज़ार छः में कुछ लोग बहाल हैं, उनको उनका वेतन जनवरी में कितना अभी है, तीन परसेंट, ये तीन परसेंट बढ़ने के बाद है, ये तीन परसेंट बढ़ने के बाद है ये उनतीस हज़ार पाँच सौ तीस। अगर विशिष्ट शिक्षक हो जाते हैं तो उनतीस हज़ार आठ सौ पचास यहाँ बढ़ रहा है, यहाँ भी देखिए कितना बढ़ रहा है, लगभग तीन सौ बीस रुपये यहाँ बढ़ रहा है। वो वृद्धि यहाँ भी वो होगी, यहाँ भी होगी। उसके बाद टोटल कैलकुलेशन बनेगा, फिर उनका डिडक्शन कितना होगा, उनके आपको एनपीएस के खाते में कितना जाएगा, जिनका वेतन उनतीस हज़ार पाँच सौ तीस अभी है, अगर विशिष्ट शिक्षक होंगे तो उनका डिडक्शन हो जाएगा उनतीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये मूल वेतन के अनुसार तैंतालीस सौ अंठावन रुपये और तीस रुपये डिडक्शन होगा और वेतन उनके खाते में बन के जाएगा इकतालीस सौ तीन सौ सतासी रुपये। उसी अनुसार दो हज़ार दस वाली उनका वेतन जनवरी में एज ए नियोजित इतना है, एज ए विशेष शिक्षक उनका इतना अट्ठाईस हज़ार नौ सौ अस्सी हो जाएगा, डीए उनका तेरह हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये होगा, ग्यारह सौ उनसठ रुपये एच आर ए होगा, मेडिकल आपका एक हज़ार होगा, एन पी एस उनका डिडक्ट होके बयालीस सौ इकतीस रुपये डिडक्ट होगा, तीस रुपये ग्रुप इंश्योरेंस उनके खाते में चालीस हज़ार दो सौ नौ रुपये जाएगा। उसी अनुसार आगे देखते हैं, अगर जो ट्रेनिंग जिन्होंने लेट बाद में किया है, जनवरी में उनका वेतन छब्बीस हज़ार दो सौ है, अगर विशेष शिक्षक हो जाते हैं तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ बीस रुपये हो जा रहा है। देखिए यहाँ भी उनका बढ़ रहा है। उसके अलावा उनका ये सारा का डी ए और एच आर ए कैलकुलेट होगा, मेडिकल जुड़ेगा, पी एफ में उनका एन पी एस में कितना कटेगा, अड़तीस सौ बहत्तर कटेगा, तीस रुपये आपको ग्रुप इंश्योरेंस में जाएगा और वेतन जाएगा खाते में छत्तीस सौ आठ हज़ार छत्तीस हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये। यहाँ एक ध्यान देने की बात है कि आपका पहले अठारह सौ कटता था, आज कटेगा आपके वेतन से अड़तीस सौ बहत्तर, तो आपके मूल जितना खाते में जा रहा है वहाँ कम होने की संभावना है। तो मिल आपके खाते में कम आ रहा है, लेकिन आपने बचा तो लिया ना, आपका बच रहा है। इसी को आप अगर यहाँ से अलग कर लीजिए तो देखिए दो हज़ार आप अगर अड़तीस सौ में से अड़तीस सौ बहत्तर में से अठारह सौ निकाल दीजिए तो कितना हो जाएगा, दो हज़ार बहत्तर रुपया तो आपने एक्स्ट्रा और बचा लिया ना साहब। तो अगर आपके खाते में कम पैसा दिख रहा है, इसका मतलब नहीं है कि कम आ गया है हमको, अब हमारा वेतन कम हो गया, बिल्कुल नहीं। इस भ्रम में, जाल में नहीं रहना है और इस अफवाह में नहीं रहना है। वेतन बढ़ रहा है, सरकार आपको वेतन दे रही है बना के, आपकी बचत बना रही है। फिर से ध्यान रखने की जरूरत है, आज की बचत कल की मुस्कान है। आपका बच रहा है, सरकार भी अपने स्तर से चौदह परसेंट देगी, दस परसेंट आपके वेतन से और वो चौदह परसेंट देगी। उसके लिए एक अलग वीडियो में पूरा एनपीएस का एक पूरा कैलकुलेशन में बताऊंगा कि कहाँ लाभ और कहाँ आपको हानि कहीं नहीं है, लाभ कहाँ है और किस किस रूप में आपको लाभ और कहाँ कहाँ लाभ हो रहा है। लाभ कहाँ कहाँ होगा, आपको मूल वेतन में लाभ होगा, एचआरए में लाभ होगा, आपको डीए में लाभ होगा, एचआरए में होगा, डीए में होगा। उसके बाद ये इस कंडी एनपीएस के रूप में आपको कितना बचत जा रहा है, सरकार कितना पर्दे के पीछे से आपको सहायता कर रही है। आइए देखते हैं बेसिक ग्रेड टेट वाले शिक्षकों को छब्बीस हज़ार दो सौ दस आपको उनका वेतन होगा जनवरी में, आपको छब्बीस हज़ार पाँच सौ बीस अगर वो विशेष शिक्षक होते हैं वहाँ होगा। इस पे, पे मैट्रिक्स जो फिटमेंट मैट्रिक्स है उसके अनुसार जो संभावित है दस हज़ार इकसठ रुपये आपको उनका एच आर ए होगा, एक हज़ार आपको मेडिकल होगा, अड़तीस सौ बहत्तर रुपये उनका कटेगा आपको एन पी एस, तीस रुपया ग्रुप इंश्योरेंस मिलेगा, छत्तीस हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये। उसी तरह ट्रेंड बहाल जो शिक्षक हुए हैं जिनका जनवरी में आपको अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ पचास होगा और बेसिस में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ अस्सी होगा और बयालीस सौ ग्यारह रुपये एन पी एस कटेगा, तीस कटेगा आपको जी आई में और चालीस हज़ार उन्नीस रुपये उनके खाते में आएगा। उसी तरह ग्रेजुएट ग्रेड सिक्स टू एट के अनट्रेंड शिक्षक हैं, सत्ताईस हज़ार सात सौ दस जनवरी में उनका वेतन तीन प्रतिशत के बाद बनेगा और इसी को आधार मान लिया जाए तो अट्ठाईस हज़ार उनको फिटमेंट मैट्रिक्स के अनुसार हो जाएंगे एकदम शुरुआती लेवल पे। बारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये उनका चौदह परसेंट आपको छियालीस परसेंट से मिलेगा, चार परसेंट से ही आपको एच आर ए और कैलकुलेट होगा आपको चार चार हज़ार अट्ठासी रुपये एन पी एस में डिडक्ट होगा और डिडक्ट आपको हो जाएगा ग्रुप इंश्योरेंस में तीस रुपये और टोटल बनेगा अड़तीस हज़ार आठ सौ बिरासी रुपये। इस प्रकार अगर हमने देखा कि ये पूरे अगर संभावित जो विशेष शिक्षकों का वेतन होगा एज ऑन डेट अगर आज कैलकुलेट कर दिया जाए, इसी महीने हो जाए, फरवरी से अगर लागू हो जाए तो मिलना हो जाए, अगर इसी इसी महीने सक्षमता हो जाए, रिजल्ट आ जाए, बना दिया जाए तो अगले महीने से हमें यह वेतन मिलने लगेगा। यही संभावित है। आगे सरकार क्या उसको अपने फिटमेंट मैट्रिक्स को समस्थानिक रूप में परिभाषित करती है या क्या, चूँकि मुगालते में हमको नहीं रहना है, चूँकि कई सारे समाचार पत्रों में अलग अलग चीज़ें, एक दो कल परसों में एक समाचार पत्र की क्लिपिंग घूम रही थी कि उसमें इतना दिखाया गया, पता नहीं सिक्स टू एट को कैसे उन्होंने चौंतीस हज़ार पे ले लिया। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं और हमें थोड़े से ईमानदारी से अपनी चीज़ों को समझना होगा कि हाँ हम क्या हैं। ये विशेष शिक्षक नियमावली जो है आपको कहीं ना कहीं आपके आपकी बचत की ओर लेके जा रही है। हमेशा ध्यान रखिए, मैं फिर से कहूँगा कि आज की बचत कल की मुस्कान है। एनपीएस के माध्यम से चीज़ें बच रही है। आशा है आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई और बहुत जल्दी ही अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि एनपीएस के माध्यम से और विशेष शिक्षक के माध्यम से एक तुलना के करके बताऊंगा कि क्या-क्या हमें फ़ायदे और किस-किस सेक्शन में फ़ायदे हमें होंगे, सरकार एनपीएस में कितना देगी, जो उनका वेतन में हमें जो उनका परसेंटेज है एनपीएस में हमारे हमें सहयोग करने का जो सरकार का जो पार्ट है वो कितना देंगे, तो हमें कितना कहीं परोक्ष रूप से हमें कितना फ़ायदा हो रहा है। आशा है आपको इससे लाभ हुआ होगा। Thank you so much. जय हिंद।